दोस्तों, कई दिनों से मेरे पास में आप सभी के लगातार कमेंट आ रहे हैं और सभी का कमेंट ये है कि भाई जब हमने अपना टीसी का रजिस्ट्रेशन किया था तो रजिस्ट्रेशन करते वक्त वहां पे हमने अपना नाम गलत एंटर कर दिया है या फिर हमने अपनी डेट ऑफ बर्थ गलत एंटर कर दी है, हमारे आधार कार्ड में हमारा नाम अलग है और टीसी सर्टिफिकेट में हमारा नाम अलग है और इसकी वजह से हम अपनी CSC आईडी के लिए भी अप्लाई नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि जब भी हम CSC आईडी के लिए अप्लाई करते हैं तो वहां पर हमारे सामने एक मैसेज आता है, provided detail did not match with your Aadhaar. तो इस पर कोई वीडियो बनाइए कि कैसे हम अपने टीसी सर्टिफिकेट में करेक्शन कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो का टॉपिक हमारा यही है। आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप बिल्कुल फ्री में अपने टीसी सर्टिफिकेट में करेक्शन कर सकते हैं। तो ये वीडियो आपको एंड तक देखनी है, बीच में स्किप नहीं करना है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, ये जो प्रॉब्लम है डिटेल मिसमैच की, ये आपको तब आएगी जब आपके टीसी सर्टिफिकेट में आपका नाम, आपका जेंडर, आपकी डेट ऑफ बर्थ अलग होगी और आपके आधार कार्ड में आपका नाम, आपका जेंडर और आपकी डेट ऑफ बर्थ अलग होगी। यानी कि आपके आधार कार्ड में डिटेल अलग होगी और आपके टीसी सर्टिफिकेट में डिटेल अलग होगी, तब आपको ये डिटेल मिसमैच की प्रॉब्लम आएगी। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे पास में एक आधार कार्ड है और आधार कार्ड में जो नाम है वो है हिमांशु कुमार, लेकिन वहीं अगर आप टीसी सर्टिफिकेट में देखोगे तो टीसी सर्टिफिकेट में जो नाम है वो है हिमांशु कटारिया। तो इस तरीके से जब आपकी डिटेल मैच नहीं करती है तब आपको ये प्रॉब्लम आती है। यहाँ पे हमारा नाम गलत है, हो सकता है कि आपका नाम सही हो लेकिन आपकी डेट ऑफ बर्थ गलत हो, और अगर आप यहाँ पे डायरेक्ट करेक्शन करने की कोशिश करोगे तो यहाँ पे आप करेक्शन नहीं कर पाओगे। लेकिन आज मैं आपको एक ऐसा तरीका बताने वाला हूं, एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूं जिसकी मदद से आप अपनी डिटेल में बिल्कुल फ्री में करेक्शन कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, ये तरीका बताने से पहले मैं आपको एक चीज पहले ही क्लियर कर दूं कि ये जो तरीका मैं आपको बताने वाला हूं ये कोई ऑफिशियल और लीगल तरीका नहीं है, ये एक अनऑफिशियल तरीका है। लेकिन अगर आप परमानेंट के लिए और ऑफिशियल तरीके से इस प्रॉब्लम को सोल्व करना चाहते हैं तो इसका एकमात्र ऑफिशियल तरीका ये है कि आपको दोबारा से टीसी का रजिस्ट्रेशन करना है, दोबारा से आपको पंद्रह सौ रुपए की फीस पे करनी है और दोबारा से आपको अपना टीसी का एग्जाम देना है। और जब आप एग्जाम दोगे तो आपको एक नया टीसी सर्टिफिकेट मिल जाएगा और आपकी जो प्रॉब्लम है ये परमानेंट के लिए सोल्व हो जाएगी। लेकिन दोस्तों, जो तरीका मैं आपको बताने वाला हूं ये कोई परमानेंट सॉल्यूशन नहीं है। लेकिन अगर आपकी जेब में दोबारा से पंद्रह सौ रुपए नहीं है, आप दोबारा से टीसी की फीस पे नहीं कर सकते हैं, तो आप इस तरीके का इस्तेमाल करके अपनी इस प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हैं और आप CSC आईडी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये जो ट्रिक मैं आपको बताने वाला हूं इसकी एक कंडीशन है और कंडीशन ये है कि ये केवल लैपटॉप और कंप्यूटर में वर्क करती है, मोबाइल में वर्क नहीं करती है। तो आपको ध्यान रखना है कि आपके पास में लैपटॉप या फिर कंप्यूटर होना जरूरी है। तो भाई करेक्शन करने के लिए आपको इस पेज पर आ जाना है। अब दोस्तों यहाँ पे किसी भी डिटेल में करेक्शन करने के लिए आपको अपने कीबोर्ड में F12 बटन को प्रेस करना है। अब जैसे आप प्रेस करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको कॉर्नर में एक माउस पॉइंटर दिखाई दे रहा होगा, इस माउस पॉइंटर पर आपको क्लिक करना है। मैं आपको इसको जूम करके दिखा देता हूं, तो इसको आपको ध्यान से देख लेना है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पॉइंटर पर क्लिक करोगे तो ये हाईलाइट हो जाएगा। अब दोस्तों जिस भी डिटेल में आप करेक्शन करना चाहते हैं या फिर जिस भी डिटेल को आप चेंज करना चाहते हैं उस पर आपको अपने माउस का कर्सर लेके आना है। जैसे कि यहाँ पे मैं अपने नाम में करेक्शन करने वाला हूँ, तो आपको क्या करना है, आपको अपने नाम के ऊपर अपने माउस का कर्सर लेके आना है और उसके बाद आपको उस पर एक बार क्लिक कर देना है। अब जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे राइट साइड में आपको आपका नाम दिखाई देगा। अब आपको क्या करना है, आपको अपने नाम में दोबारा से दो बार क्लिक कर देना है। अब जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा कर्सर आ चुका है। अब दोस्तों यहाँ पे आप इसमें कुछ भी करेक्शन कर सकते हैं, जैसे कि मुझे यहाँ पे कटारिया की जगह कुमार करना है तो मैं यहाँ पे कुमार कर देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने अपने नाम में करेक्शन कर दिया है, मैंने हिमांशु कटारिया की जगह हिमांशु कुमार कर दिया है। अब आपको क्या करना है, आपको अपने लैपटॉप या फिर कंप्यूटर की स्क्रीन पे कहीं पर भी क्लिक कर देना है। अब जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा जो नाम है वो चेंज हो चुका है, हमारे नाम में करेक्शन हो चुका है। यहाँ पे पहले आपको हिमांशु कटारिया दिखाई दे रहा था, लेकिन दोस्तों यहाँ पे अब हिमांशु कुमार हो चुका है और यही हमारे आधार कार्ड में है। इसी तरीके से दोस्तों आपको क्या करना है, अगर आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ में करेक्शन करना है तो आपको क्या करना है, आपको दोबारा से यहाँ पे ये जो पॉइंटर है इस पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको जो डेट ऑफ बर्थ है इस पे आपको एक बार क्लिक करना है। अब जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको आपकी डेट ऑफ बर्थ दिखाई देगी। उसके बाद यहाँ पे आपको अपने माउस से दो बार क्लिक कर देना है। अब जैसे आप दो बार क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप अपनी डेट ऑफ बर्थ को दोस्तों करेक्शन कर सकते हैं, डेट ऑफ बर्थ को चेंज कर सकते हैं और जो भी डेट ऑफ बर्थ आपकी सही है वो यहाँ पे आपको एंटर कर देनी है। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने नाम में या फिर अपनी डेट ऑफ बर्थ में करेक्शन कर सकते हैं। और अगर आपको लगता है कि करेक्शन हो चुका है तो यहाँ से आपको इसको कट कर देना है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको ये डिटेल एंटर करनी है और यहाँ पे आपको सबमिट कर देना है। और आगे का जो प्रोसेस है यानी जो CSC आईडी अप्लाई करने का जो प्रोसेस है उसको आपको फॉलो करना है और आपको अपने CSC का रजिस्ट्रेशन करना है। तो इस तरीके से दोस्तों आप बिल्कुल फ्री में अपनी डिटेल में करेक्शन करके अपनी जो ये प्रॉब्लम है इसको सोल्व कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको फिर से क्लियर कर दूं कि ये एक ऑफिशियल तरीका नहीं है, ये एक लीगल तरीका नहीं है। तो मैं आपको ये कभी भी नहीं कहूंगा कि आपको इस तरीके को फॉलो करना है। ये तरीका उन लोगों के लिए है जो दोबारा से फीस पे नहीं कर सकते हैं, जिनका इतना बजट नहीं है कि वो दोबारा से टीसी का रजिस्ट्रेशन करे, दोबारा से एग्जाम दे, तो उनके लिए ये तरीका है। लेकिन अगर आप सक्षम है फीस पे करने में, सक्षम है आप एग्जाम देने में, तो आपको इस तरीके का इस्तेमाल नहीं करना है क्योंकि एक परमानेंट सॉल्यूशन नहीं है। तो दोस्तों इस तरीके से आप बिल्कुल फ्री में अपने टीसी सर्टिफिकेट में करेक्शन कर सकते हैं। आशा करता हूं कि ये वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो डेफिनेटली यार वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। और अगर आप हमसे अपना टीसी एग्जाम क्लियर कराना चाहते हैं तो आप मुझे Instagram पर मैसेज कर सकते हैं, या फिर आपकी स्क्रीन पे यहाँ पे एक व्हाट्सअप नंबर आ रहा होगा तो इस पे आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। बाकी अगर आपके मन में कोई भी डाउट है, कोई भी सवाल है तो आप मुझे नीचे कमेंट कर देना। और अगर आप चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो घंटा बजा के करना। फेसबुक पर वीडियो देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर कर देना।